नमस्कार दोस्तों, ReEducation IAS academy में एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। पर्यावरण के दूसरे भाग में हम लोग कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे जो परीक्षा के दृष्टिकोण से अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। तो हम लोग एक एक करके इन सवालों को देखते हैं। पहला सवाल है कि सीढ़ीदार कुएं अथवा बावली से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वह जल भंडारण तथा संरक्षण की पारंपरिक व्यवस्था है, तो यह वाक्य इसमें सही है। दूसरा है कि सामुदायिक स्रोत के रूप में इन्हें प्रयोग में लाया जा सकता है। अगर कोई सीढ़ीदार कुआं होगा किसी स्थान पर होगा तो निश्चित तौर पर यह सामुदायिक स्रोत के रूप में प्रयोग में आएगा। तीसरा वाक्य है इसका प्रयोग जो है मुख्यतः वर्षा रहित राज्यों में किया जाता है, क्योंकि जहाँ पे वर्षा कम होती है वहाँ पे जलस्तर कम होता है, इसलिए सीढ़ीदार वहाँ पर कुएँ बनाए जाते हैं। तो तीनों ही वाक्य सही है। चौथा वाक्य है कि इसमें केवल संदूषित जल होता है, ऐसा नहीं है, हो सकता है कहीं पर संदूषित हो लेकिन कहीं पर वो संदूषित ना हो, इसलिए चौथा वाक्य गलत है। तो विकल्प संख्या दो यानी कि एक, दो और तीन इसमें सही होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि वर्ली एक पारंपरिक कला है, वर्ली नामक स्थान किस तरह, वर्ली मुंबई में है यानी कि महाराष्ट्र, इसका सही उत्तर होगा। ये पूरी तरीके से तथ्यात्मक प्रश्न है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से जड़ का कौन सा कार्य पौधों के लिए नहीं है? भोजन भंडारित करना, ह्यूमस उपलब्ध करवाना, पौधे को सहारा देना, जल तथा खनिज का अवशोषण करना। जल एवं खनिज भी होता है, पौधे को सहारा भी देता है, भोजन भंडार और संचित करता है, लेकिन ह्यूमस ये उपलब्ध नहीं कराता, यही इसका सही उत्तर होगा, क्योंकि जो नहीं है वही इसका उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि कांच के जार तथा बोतलों को उनमें अचार भरने से पूर्व सूर्य की धूप में अच्छी तरह सुखाया जाता है। सूर्य से हम क्या करते हैं, जैसे कपड़े सुखाते समय नमी खत्म होता है, उसी तरीके से यहाँ नमी को पूर्ण रूप से हटाने के लिए इसे प्रयोग में लाया जाता है। तो हम लोग अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे। प्राथमिक कक्षाओं में शिक्षार्थियों के पास अनेक प्रकरणों में अनेक वैकल्पिक अवधारणाएं होती हैं। इन सजीव, निर्जीव, जलचक्र, पौधे आदि इन वैकल्पिक अवधारणाओं के स्रोत हो सकते हैं। परिवार या समुदाय, परिवार से भी मिल सकता है, और पाठ्य पुस्तकें, अन्य पुस्तकें इससे भी हो सकता है, शिक्षक भी उपलब्ध करवा सकता है, कहानियाँ, कविताएं से भी हो सकता है। विकल्प संख्या दो यानी कि इसमें जो है सभी सही हैं। इसी तरीके से हम लोग अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे। प्रयोग करना आकलन का एक संकेतक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रयोग करने संबंधी संकेतक का आकलन करने का सबसे उपयुक्त तरीका है? निश्चित तौर पर हस्तपरक गतिविधियां जो है इसके इसका उत्तर होगी, क्योंकि ऐसा करने से हस्तपरक गतिविधि जो होगी उसमें व्यक्ति स्वयं भाग लेगा और यह सीखने का सबसे बेहतर अवसर और आकलन मौका भी होता है। तो इस तरीके से प्रयोग करने में हस्तपरक गतिविधि सबसे महत्वपूर्ण इसका उत्तर है। पर्यावरण अध्ययन में बच्चे शिल्पकला और चित्रकला को शिल्पकला और चित्रकला को समूह में सीखना विशेष रूप से पसंद करते हैं क्योंकि यह सहपाठी अधिगम को बढ़ाता है, सही है। यह सामाजिक अधिगम को बढ़ाता है, सही है। बच्चों में सृजनात्मकता की प्रशंसा की जाती है तो उससे प्रेरित होते हैं, ये भी सही है। यह कक्षा में अनुशासन को बढ़ाता है। जैसे शिल्पकला चित्रकला को समूह में सीखने का अनुशासन से कोई बहुत मतलब नहीं है, इसलिए ये वाक्य यहाँ पे सही नहीं है। वाक्य संख्या एक, दो और तीन यानी कि इसमें यह विकल्प सही है। वाक्य संख्या विकल्प संख्या तीन इसमें सही होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि पर्यावरण अध्ययन में शिक्षा शास्त्र के संदर्भ में सिवाय यानी कि एक वाक्य है उसके अलावा निम्नलिखित सभी वांछनीय हैं। आलोचना, चिंतन और समस्या समाधान के लिए क्षमता संवर्धन करना यह, और दूसरा है बच्चे की अस्मिता का पोषण करना, तीसरा है वास्तविक अवलोकन के स्थान पर पाठ्य पुस्तकीय ज्ञान, वास्तविक अवलोकन के स्थान पर पाठ्य पुस्तकीय ज्ञान। निश्चित तौर पर वास्तविक अवलोकन ही महत्वपूर्ण है, यथार्थ महत्वपूर्ण है, स्थानीय चीज़ें महत्वपूर्ण है, मूर्त चीज़ें महत्वपूर्ण है। तो यह वाक्य यहाँ पर गलत होगा, अर्थात के सिवाय का मतलब यह है कि एक वाक्य है जिसके सिवाय सब वांछनीय है, तो यही वाक्य इसका उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि कक्षा एक में पर्यावरण अध्ययन में शिक्षार्थियों के आकलन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा से सत्य है। मौखिक परीक्षाएं, क्योंकि हो सकता है कि बच्चे लिखने में सक्षम ना हो, सही बात है, लिखने में अगर सक्षम नहीं तो है। डाइंग, क्योंकि बच्चों को इसमें आनंद आता है, ये भी सही है। अगला है कि शिक्षकों को अवलोकन और रिकॉर्डिंग। चौथा है कि किसी को न रोके नीति को ध्यान में रखते हुए आकलन करने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो ये वाक्य जरूरी नहीं है कि ये सही है, क्योंकि आकलन करने की तो आवश्यकता होती ही है। तो वाक्य संख्या चार इसमें गलत होगा। तो एक, दो और तीन यहाँ पर सही होगा, विकल्प संख्या एक इसमें से सही होगा। अगले वाक्य की तरफ हम लोग बढ़ेंगे, अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा कथन आकलन प्रक्रियाओं के विषय में सबसे कम उपयुक्त है? बच्चे का निजी विवरण, वैयक्तिक पृष्ठभूमि। निश्चित तौर पर निजी विवरण और वैयक्तिक पृष्ठभूमि ये सीखने के मार्ग में बाधा है, क्योंकि इससे व्यक्ति के माइंड डाइवर्ट होते हैं, बच्चों की शिक्षा अधिगम प्रभावित होगी, अधिगम क्षमता उससे जो है नकारात्मक दिशा में जाएगी, क्योंकि वो सीखने के लिए विषय से ज़्यादा अपने निजी मामलों में ध्यान देंगे। तो ऐसी स्थिति में कक्षा कार्यक्रम में निजी बातों को ध्यान में नहीं लाना चाहिए, तो सबसे कम बात यही उपयुक्त है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि दिए गए प्रश्न को ध्यान से पढ़िए। क्या आपने अपने घर या स्कूल के आसपास जानवर देखे हैं जिनके छोटे बच्चे हैं? अपनी नोटबुक में नाम लिखें। इस प्रश्न के माध्यम से किस परक्रमण कौशल के बारे में आकलन किया गया है। तो ये अवलोकन और रिकॉर्डिंग होता है। रिकॉर्डिंग का मतलब केवल वॉइस ही रिकॉर्डिंग नहीं होता है, जैसे कोई चीज़ लिखा जा रहा है तो भी अभिलेखीकरण किया जा रहा है, उसको भी रिकॉर्डिंग कहा जाता है। तो वाक्य संख्या चार इसमें सही होगा, क्योंकि बच्चे देखेंगे तो अवलोकन करेंगे और लिखेंगे तो वो रिकॉर्डिंग हो जाएगा। तो इस तरीके से अवलोकन और रिकॉर्डिंग इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि पर्यावरण अध्ययन की अंतःविषयी प्रकृति पर्यावरणीय मुद्दों को द्वारा संबोधित करती है। पर्यावरणीय मुद्दों को इसके संदर्भ में एक पाठ्यचर्या कार्यक्रम दो में पर्यावरण को कक्षा तीन से लेकर के पाँच के विषयों को हम लोग ने पिछले लेक्चर में देखा था। तो वहाँ पर कक्षा तीन से लेकर के पाँच में पर्यावरण को विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण, यानी कि पहला पर्यावरण है, फिर विज्ञान है, सामाजिक विज्ञान, यानी पर्यावरण के साथ दोनों जो शब्द हैं उसमें विज्ञान शब्द का उल्लेख है, अर्थात ये इसमें जो है वाक्य संख्या चार सही होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि कक्षा पाँच ए के शिक्षक एक सवाल देते हैं, पेड़ों के पांच लाभ लिखिए, जबकि कक्षा बी के शिक्षक देते हैं कि शिक्षक निम्नलिखित सवाल देते हैं कि क्या होगा अगर धरती पर कोई पेड़ ना हो। तो पहला जो है वो सीमित उत्तर है, सीमित दायरे में उत्तर देना है, तो ये बंद होगा और अभिसारी होगा। अभिसारी यानी कि एक केंद्र की तरफ झुका होता है, अर्थात वो सीमित होता है। और दूसरा है कि अगर धरती पर कोई पेड़ ना हो तो ये इसमें व्यापक चीज़ें लिखी जा सकती हैं। इसको लेखन में अगर आप लिखना चाहें तो इसके बहुत सारी चीज़ें लिखी जा सकती हैं। तो दूसरा मुक्त अंत वाला और अपसारी होगा, अर्थात ये एक कॉन्सेप्ट से जुड़ा हुआ है कि किसी प्रश्न का उत्तर अगर सीमित देना है तो वो बंद है, यानी कि उसको एक निश्चित सीमाओं में बांधा गया है और अभिसारी है क्योंकि केंद्रित है। इसी तरीके से जिसका उत्तर बहुत व्यापक होता है, असीमित होता है, वो मुक्त अंत वाला होता है, अर्थात विकल्प संख्या एक इसमें सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से किसकी सुनने की शक्ति इतनी तीक्ष्ण होती है कि वह वायु के पत्ते के हिलने की ध्वनि और घास पर किसी जानवर के चलने की ध्वनि में अंतर कर सकता है। तो निश्चित तौर पर वह जानवर बाघ है। गिद्ध तो बहुत तेज़ी से गति से चलता है और देखने की इसकी क्षमता जो है होती है, लेकिन सुनने की शक्ति जो है बाघ में होती है। और अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि जब कोई व्यक्ति ट्रेन द्वारा अहमदाबाद से केरल की यात्रा करता है तब वह अनेक सुरंगों को पार करता है। ये सुरंग निश्चित तौर पर जब अहमदाबाद चूँकि पश्चिमी तट पर है और वहाँ पर पश्चिमी घाट होगा, और विकल्प संख्या तीन इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि मच्छरों के प्रजनन की रोकथाम के लिए ठहरे पानी पर तेल डालने की सलाह दी जाती है। ऐसा इसलिए है क्योंकि तेल ऑक्सीजन की आपूर्ति को काट देता है, जिससे मच्छर का प्रजनन थम जाता है। मच्छरों को तेल द्वारा विकर्षित किया जा सकता है, मच्छर तेल द्वारा मर जाते हैं, मच्छर तेल की परत में फंस जाते हैं। ऑक्सीजन की आपूर्ति को कम कर देता है, क्योंकि जब तेल डाला जाता है तो उसकी पृष्ठ तनाव कम हो जाती है और ऑक्सीजन आपूर्ति के कारण से प्रजनन वहाँ पर कम हो जाता है। अर्थात इस प्रश्न का उत्तर जो है वो विकल्प संख्या एक होगा।
अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा कीट मधुमक्खियों की भांति कॉलोनी में एक साथ नहीं रहता? कॉलोनी मतलब एक साथ साथ रहते हैं, जैसे चींटी है, दीमक है, बर्रे हैं, ये सब एक में रहते हैं, लेकिन मकड़ी जो है इस तरीके से नहीं रहता। विकल्प संख्या चार इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि ग्रामीण क्षेत्र के मकानों के ढांचे वहाँ की जलवायु की स्थिति से संबंधित होते हैं। एक गांव के मकानों के लक्षण नीचे दिए गए हैं। मकान मजबूत बांस के खंभों पर खड़े होते हैं, अंदर से भी मकान लकड़ी से ही बने होते हैं। मकान जमीन से कुछ ऊंचाई यानी तीन चार मीटर की ऊंचाई पर होते हैं, छत ढालू होते हैं। इस गांव में भारी वर्षा। तो निश्चित तौर पर इस सवाल का जो उत्तर है वो पूर्वोत्तर का ही कोई राज्य होना चाहिए और इस सवाल का सही उत्तर यहाँ पर असम दिखाई पड़ रहा है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि कुडुक कहाँ के लोगों की भाषा है। कुडुक एक भाषा ऐसी है जो मध्य पूर्व में जो है बोला जाता है। मध्य पूर्व के अंतर्गत जो है मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिमी बंगाल इत्यादि राज्य आते हैं। तो इसमें झारखंड है, तो यही उसका उत्तर जो है सही है। द्रविड़ भाषा के अंतर्गत आता है, इसकी व्याख्या भी नीचे दी गई है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी एक पर्यावरण अध्ययन की विषय वस्तु थीम है। तो निश्चित तौर पर इसमें जो भोजन होगा, इस पर एक क्वेश्चन पूर्व में भी हम लोगों ने लेक्चर में लिया हुआ था, यहाँ पर उसको रिपीट इसलिए किया जा रहा है क्योंकि तथ्यात्मक क्वेश्चन है और इससे संबंधित बिंदुओं की जानकारी हो जाएगी। जैसे कहीं पर कोई परिवार रहता है तो परिवार रहेगा तो वो भोजन भी करेगा, भोजन करने के बाद उसको पानी पीने की ज़रूरत होगी और भोजन पानी करने के बाद वो आराम करेगा, आराम करने के लिए आवास होगी और जब जगेगा सुबह कहीं पर निकलेगा तो वो यात्रा करेगा और जहाँ पर जाएगा वहाँ कुछ चीज़ें करने के लिए प्रयास करेगा। तो इस तरीके से एक साइंटिफिक रीजन है जो इस तरीके से आपस में जुड़ा हुआ है कि परिवार, भोजन, पानी, आवास, यात्रा और हम चीज़ों को कैसे बनाते हैं। तो ये चीज़ें यहाँ पर स्पष्ट होती हैं। तो भोजन इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि पर्यावरण अध्ययन पाठ्यपुस्तक की विषय वस्तु में परिभाषाओं और व्याख्यानों को दूर रखा जाना चाहिए। सही है, क्योंकि पर्यावरण अध्ययन में अगर हम परिभाषा पर ज़्यादा जोर देंगे तो बच्चों को स्वयं से सीखने की कोई क्षमता प्राप्त नहीं होगी। रट कर सीखने को हतोत्साहित होना चाहिए, ये भी सही है। बच्चे को प्रश्न करने और मौका देना चाहिए, ये भी सही है। बच्चों को केवल लिखित जानकारी जो है दी जानी चाहिए, निश्चित तौर पर यह गलत है, ऐसी कोई बात नहीं कि लिखित ही देना चाहिए। अर्थात इसमें जो है एक दो तीन विकल्प संख्या चार इसमें सही उत्तर होगा। हम लोग अगले सवाल की तरफ जो है बढ़ते हैं। पर्यावरण अध्ययन की प्रकृति निम्नलिखित का समर्थन नहीं करती है। बच्चे कम गलतियाँ करें, बच्चों को करके सीखने का अवसर मिलना चाहिए, सही है। बच्चे बहुत से प्रश्न पूछे, पूछना ही चाहिए। बच्चों को खोज करने के लिए पर्याप्त समय मिलता है तो कम करता है यही गलतियाँ, क्योंकि कोई भी व्यक्ति होगा तो वो गलती तो करेगा ही। अगर कोई चीज़ सीखने का प्रयास कर रहा है, कोई नया चीज़ करने का प्रयास कर रहा है, तो निश्चित तौर पर वो गलती करेगा और गलती करना ही ये चीज़ बताता है कि आप प्रयास कर रहे हैं। और अगर कोई भी व्यक्ति जीवन में कोई भी गलती नहीं करता है तो आप ये निश्चित मान के चलिए कि वह या तो प्रयास नहीं कर रहा है या तो उसकी पूरी क्षमता का प्रयोग नहीं हो रहा है। तो ऐसी स्थिति में ये सवाल का सही उत्तर होगा कि यही समर्थन नहीं करता है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि शिक्षार्थियों का आकलन करते समय पर्यावरण अध्ययन की शिक्षिका को निम्नलिखित में से क्या नहीं करना चाहिए।
बच्चों के पूर्व आकलन के साथ तुलना करनी, शिक्षार्थियों की सीखने की क्षमताओं को ध्यान में रखकर ध्यान में रखकर सूचना दर्ज करनी चाहिए। बच्चों के कार्यों के केवल कुछ पक्षों पर ध्यान केंद्रित करना, बच्चों के कार्य से संबंधित गुणात्मक उल्लेख करना। यहाँ पर यह है कि शिक्षार्थियों का आकलन करते समय पर्यावरण अध्ययन की शिक्षिका को निम्नलिखित में से क्या नहीं करनी चाहिए। बच्चों के गुणात्मक उल्लेख होना चाहिए, बच्चों के कार्यों के केवल कुछ पक्षों को ध्यान केंद्रित करना चाहिए। यह एक विशिष्ट स्थिति है क्योंकि बच्चों के कार्यों के केवल कुछ पक्षों को अगर हम ध्यान देंगे तो निश्चित तौर पर हम बच्चे के संपूर्ण भाग का व्यक्तित्व का विकास नहीं कर पाएंगे। इसका यही उत्तर है, इसलिए क्योंकि इसमें नहीं पूछा है। हमें प्रश्न करने के दौरान ये भी ध्यान में बार बार रखना होगा कि प्रश्न में क्या चीज़ें हैं, है या नहीं है, क्या पूछा गया है, क्योंकि कई बार हम है को नहीं या नहीं को है पढ़ लेते हैं और पहला ही वाक्य देख करके उसका उत्तर टिक कर देते हैं। ऐसी स्थिति में वो प्रश्न गलत हो जाता है। तो ऐसी स्थिति में हमको इन सभी स्थितियों से, इन सभी आदतों से बचना होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि हमारे देश में निम्नलिखित स्थानों में से कौन सा ठंडा रेगिस्तान है? लेह और लद्दाख, यानी इसमें लद्दाख आता है। ये बृहत हिमालय का भाग है और वृष्ट छाया प्रदेश में पड़ने के कारण इसको कहा जाता है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि गुरप्रीत पहली बार रेलगाड़ी से नई दिल्ली से चेन्नई गया। अपनी रेल यात्रा में उस गाड़ी के द्वारा निम्नलिखित में से किस नदी को, जाहिर सी बात दक्षिण भारत जा रहा है तो महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ये सारी चीज़ें नदियाँ मिलेंगी, गंगा नहीं मिलेगी क्योंकि ये दिल्ली से निकल करके जो है पूरब की तरफ बढ़ जाती है और इसके रास्ते में ये नदी नहीं पड़ेगी। खाद्य संरक्षण खाद्य संरक्षण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा ठीक नहीं है? आलू चिप्स है, सेब जैम, कच्चा आम अचार। दूध और पनीर नहीं होगा क्योंकि ये बहुत ही अल्पकालिक समय के लिए बनाया गया खाद्य पदार्थ, इसे बहुत लंबे समय तक संरक्षित नहीं किया जा सकता है। हम लोग अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि घरों के नीचे दी गई विशिष्टताओं पर विचार कीजिए। निचली मंजिल में कोई खिड़की नहीं, पेड़ के तनों की लकड़ी से बनी ढालू छतें, खंभों पर ज़मीन से लगभग दस फुट की ऊंचाई पर घर बने, गारा पत्थर और चूने से मोटी दीवारें बने, लकड़ी फर्श। लेह और लद्दाख के बारे में, तो लेह लद्दाख के बारे में ये चूँकि बहुत ही बर्फीली जगह है तो निचले में कोई खिड़की नहीं होगी, इसलिए नहीं होगी क्योंकि ऐसा करने से वहाँ पे हवा आएगी और पेड़ तनों लकड़ी से नहीं, यहाँ पे नहीं होगा, खंभों पे नहीं बनेंगे क्योंकि ये दोनों ही बातें पूर्वोत्तर की जो है, ये दोनों बातें पूर्वोत्तर की हैं। गारा और चूने से बनाई जाएंगी ताकि वो जो है टेम्परेचर को रोक सके। इसी तरीके से लकड़ी के फर्श वहाँ पे यूज किए जाएंगे, वो तापमान को जो है गर्म रखे और बाहर की ठंडी को ना आने दे। तो इसमें एक।
डी और ई, ए डी ई यानी कि विकल्प संख्या तीन इसमें सही होगा। और ये दोनों जो बी और सी हैं ये दोनों ही आपसे पूर्वोत्तर क्षेत्र के लिए जो बनाई गई हैं, तो यहाँ पर ये नहीं होगा। कौवा पेड़ की ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है। इस घोंसले को बनाने में कोई कई प्रकार की चीज़ें, यहाँ तक कि जो लकड़ी की शाखाएं और लोहे के तार भी होते हैं। एक चालाक पक्षी अपना अपना घोंसला नहीं बनाता है और कौवे के घोंसले में अंडा देता है। तो ये तो कोयल है, ये तो पूर्व में भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, बहुत ही आसान सा जो है एक सवाल है आप लोगों के लिए है। अगले सवाल की तरफ हम लोग सीधे बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन बीज नहीं है? गेहूं, काली मिर्च, साबूदाना, सौंफ। साबूदाना निश्चित तौर पर, क्योंकि साबूदाना जो है वो सागो नाम के, सागो पाम नाम के जो पौधे के लुगदी से यानी उसकी गुदा से जो है बनाया जाता है, इसलिए ये दाना नहीं है, बाकी और सारे जो है बीज के रूप में आते हैं। अगले में है क्वेश्चन, रेहाना अपने परिवार के साथ केरल जाती है, वहाँ बीच ऊंचे वृक्ष दिखाई पड़ते हैं जो उसके गृहनगर शिमला के ऊंचे वृक्षों से भिन्न हैं। उसने केरल में कौन से, केरल में जाहिर सी बात नारियल इसमें होगा क्योंकि वहाँ पर नारियल बहुत उत्पादित होता है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि बच्चों के द्वारा सब्जी बाजार से इकट्ठा की गई निम्नलिखित सामग्री से उन्हें पहचानिए जिनके भीतर बीज नहीं होते। आलू, आलू में नहीं होते, टमाटर में होते हैं, नाशपाती में होते हैं, चीकू, भिंडी, करेला, प्याज में नहीं होते हैं, तो खीरा में भी होते हैं। तो आलू और प्याज को छोड़ करके टमाटर, नाशपाती, चीकू, भिंडी, करेला, खीरा सबसे बड़ा विकल्प सबसे ज़्यादा चीज़ों को कवर कर रहा है, इसका उत्तर यही होगा। और आलू और प्याज में नहीं होता है, तो हम लोग भी व्यवहार में प्रयोग करते हैं, तो इसलिए इसको आसानी से किया जा सकता है। खैर, पर्यावरण से संबंधित जो भी परीक्षाएं हैं उसमें आप लोगों की सोचने की क्षमता को देखा जाता है, इसलिए ऐसे सवाल वहाँ पे भी रखे जाते हैं जिसे आप लोग स्वयं सोचने का प्रयास कीजिए, अवलोकन कीजिए और निर्णय निकालने का प्रयास कीजिए। इसको करते हैं करके सीखना। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि नीता आंध्र प्रदेश जाती है और दो साड़ियाँ खरीदती, खास तौर पर वहाँ बनाई जाती हैं। आंध्र प्रदेश में खास तौर पर कलमकारी और जो है पोचमपल्ली, विकल्प संख्या ए इसका जो है सही उत्तर होगा, क्योंकि कांजीवरम केरला में जो पाई जाती है, खंदेरी कंथाई अलग अलग जगहों पर पोचमपल्ली और कर्रा इसका जो है सही उत्तर होगा। अगले समय में हम अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी रुके या इकट्ठा हुए पानी से, रुके हुए पानी में मच्छर होते हैं, मच्छर से मलेरिया होते हैं, अर्थात विकल्प संख्या एक इसका सही होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा ठीक है? असम बिहू ये तो सही है, उड़ीसा भारतनाट्यम नहीं, भारतनाट्यम तमिलनाडु में पाया जाता है, ये नहीं होगा। वो लावड़ी ये कर्नाटक में है, ये नहीं पाया जाता। कथक ये उत्तर प्रदेश में नहीं होगा, अर्थात असम और बिहू ही सही उत्तर इसका होगा। अगले तरफ सवाल की तरफ हम लोग जो है बढ़ते हैं कि एस्किमो अपने घर इग्लू का निर्माण बर्फ से करते हैं। जाहिर सी बात है कि एस्किमो बहुत ही ठंडे टुंड्रा प्रदेश इत्यादि क्षेत्रों में जहाँ पर बर्फबारी होती है वहाँ पर रहते हैं और इग्लू बर्फ़ का इनका घर होता है, तो इसलिए वो बर्फ़ से दीवार बनाते हैं ताकि बर्फ़ के अंदर हवा जो है वो हवा उष्मा का कुचालक होता है ताकि उनके घरों से बाहर गर्मी ना आ सके, अर्थात विकल्प संख्या दो इसका सही उत्तर होगा। भूगोल से संबंधित सवाल है, पर्यावरण में भी पूछा गया है, इतिहास के भी कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं, कुछ विज्ञान के भी पूछे गए हैं। तो कुल मिलाकर के इस टॉपिक की तैयारी का तात्पर्य यही है कि जीएस की एक सामान्य जानकारी आपको होना चाहिए, जहां पर पर्यावरण में भूगोल और विज्ञान से भी पर्याप्त संख्या में क्वेश्चन पूछे गए हैं, कुछ इतिहास से भी पूछ लिए गए हैं। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता बरगद के पेड़ों की जड़ों की नहीं है? जड़ें शाखाओं से लटकती हैं, सही है। ज़मीन के भीतर, इसमें ज़मीन के भीतर जड़ें होती हैं, ये भी सही है। जड़ें भोजन का भंडारण करती हैं, ये नहीं है। और खंभों की तरह पेड़ को सहायता भी करती है निश्चित तौर पर, तो ये विकल्प संख्या तीन होगा, क्योंकि जो गलत है वही पूछा है कि इसमें क्या नहीं है। और हमेशा मैं बार बार कहता हूँ कि ये चीज़ आपको ध्यान परीक्षा में ज़रूर देना होगा कि इनमें से कौन सा नहीं है या कौन सा है, और जो नहीं है वो नहीं को नहीं के रूप में विकल्प में खोजना होगा। कविताएं, अगले सवाल, कविताएं और कहानियां पर्यावरण अध्ययन की अंतर्वस्तु को पढ़ने में प्रभावशाली हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि कविताएं और कहानियां बच्चों के परिवेश का समृद्ध चित्रण करती हैं, तो सही है। संदर्भित अधिगम प्रवेश प्रदान करती हैं, सही है। विभिन्न अमूर्त अवधारणाओं को, अमूर्त नहीं, अमूर्त जैसे हुआ ये जो है बहुत ही कठिन हो जाएगा और वो सामान्य स्तर पर बच्चों को समझ में नहीं आएगा, तो ये चीज़ें नहीं होंगी। सृजनात्मकता एवं सौंदर्यबोध का पोषण करती हैं, तो जाहिर सी बात ये भी सही होगा। तो ए, बी और डी कोई विकल्प है यहाँ, ओके गुड, पहला विकल्प है और वही सही होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि कक्षा पाँच की शिक्षिका के रूप में आप ईंधन के संरक्षण प्रकरण को पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से किस संसाधन के उपयोग को सर्वश्रेष्ठ? समाचार पत्रों को डेफिनेटली मानेंगे, बहुआयामी होते हैं, समय समय पर अद्यतन इनका होता रहता है और आसानी से उपलब्ध होते हैं, तो हम निश्चित तौर पर समाचार पत्रों को इसके उत्तर के रूप में देखेंगे। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि कक्षा पाँच की एक शिक्षिका विद्यार्थियों से कहती है कि वह अपने कार्यपत्रक अवलोकन रिपोर्ट्स सत्र में एकत्रित की गई सामग्री को एक फोल्डर में डाल दें, ये पोर्टफोलियो होगा। ये तो इसकी परिभाषा में जो है डेफिनेटली आता है, यहाँ पर हमने उसको भी जो व्याख्यायित कर दिया हुआ है कि प्रत्येक छात्र का फोल्डर होगा जिसमें लिखी गई चीज़ें नहीं होंगी, बल्कि उनके द्वारा जो भी वस्तुएं, जो भी दस्तावेज लाके रखे जाएंगे वो साक्ष्य के रूप में वहाँ पे रख दिए जाएंगे। तो इस तरीके से इसका सही उत्तर यही होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि पर्यावरण अध्ययन की एक शिक्षिका निम्नलिखित कारणों से अपनी कक्षा का प्रारंभ मुख्य प्रश्न पूछते हुए करती है। आ, सबसे कम प्राथमिकता वाला कारण कौन सा है? विद्यार्थियों के चिंतन को उद्दीप्त करना बढ़ेगा ही चिंतन, उत्सुकता भी बढ़ेगा। प्रश्न प्रकरण को संदर्भ परक बनाना, डेफिनेटली संदर्भ परक तो बनाया ये रेफरेंस बेस। चिंतन को सीमित करना ये नहीं होगा क्योंकि ये जो है गलत वाक्य है, तो सबसे कम प्राथमिकता वाला कारण पूछा है तो उत्तर इसका जो है चार होगा।
अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि किसी क्रियाकलाप के लिए समूह बनाते हुए सामाजिक अध्ययन के शिक्षक को चाहिए कि वह सुनिश्चित करे कि लड़के लड़कियों का अलग समूह हो। नहीं, ये तो नहीं है, अलग समूह नहीं, उनके अंकों के अनुसार समूह, ये भी नहीं, केवल दो समूह बनाएं और प्रत्येक में विद्यार्थी नहीं। हाँ, सभी सहभागियों को सहभागिता सुनिश्चित करना, ये इसका जो है सही उत्तर होगा, क्योंकि इस सामाजिक अध्ययन के शिक्षक को यही चाहिए कि ऐसा कोई प्रयास करे जिसमें सहभागिता और सहयोग की भावना बच्चों में स्वतः पैदा हो। हम लोग अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन की पाठ्यपुस्तक में निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता नहीं होनी चाहिए। विद्यार्थी की वैविध्यपूर्ण जो पृष्ठभूमि की जरूरतों को पूरा करती है, वास्तविक कहानियों और घटनाओं को सम्मिलित करती है, या परिभाषा अमूर्त अवधारणा। देखिए यहाँ पर आ गई तुरंत, तो यही नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अमूर्त है, परिभाषाएं हैं, रटना है, याद करना है, कोई एक पक्षीय है, ये सारी चीज़ों को हमें कक्षा कार्यक्रम में शामिल नहीं करना है। और यहाँ पूछा गया नहीं, तो इसमें जो नेगेटिव है वही उसका उत्तर हो जाएगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग यहाँ पर बढ़ते हैं। अगला सवाल है, पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के संदर्भ में राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा एनसीएफ 2005 निम्नलिखित में से किसे प्रस्तावित नहीं करती। तकनीकी शब्दावली यहाँ पर देखिए, डेफिनेटली कठिन जो चीज़ें होंगी वो चीज़ें यहाँ से बाहर हो जाएंगी, क्योंकि बार बार ये चीज़ें बताया गया है कि खेल खेल में शिक्षा, आओ करके सीखें, सहयोगपूर्ण शिक्षा, एक सामाजिकता वाली शिक्षा, सामुदायिक शिक्षा, ये सारी चीज़ों को बल दिया गया था। तकनीकी शिक्षा इसमें नहीं होंगी क्योंकि नहीं पूछा है, तो यहाँ पर जो नेगेटिव है वही इसका उत्तर होगा। अगला सवाल हम देखते हैं कि प्राथमिक स्तर के शिक्षार्थियों में मानचित्र बनाने और समझने के लिए निम्नलिखित में से किन कौशल कौशलों के विकास की आवश्यकता है। किन कौशल और कौशलों के विकास की आवश्यकता है। स्थानों की सापेक्ष गति की समझ डेफिनेटली होना चाहिए, स्थानों की सापेक्ष दूरी और दिशाओं की समझ होनी चाहिए, प्रतीक स्केल की समझ होनी चाहिए, और स्केल पैमाने के अनुसार स्पष्ट ड्राइंग बनाना। कोई ज़रूरी नहीं कि स्पष्ट ड्राइंग ही बना सके, क्योंकि बच्चा जब सीखने के दौर में होता है तो वो स्पष्ट ड्राइंग वो नहीं बना पाता, लेकिन उससे कुछ सीखता है और उस दिशा में वो सही रूप में बढ़ता है। तो इसका ए बी सी यानी कि विकल्प संख्या दो इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि प्राथमिक कक्षाओं में पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य नहीं है। विज्ञान के आधारभूत प्रत्ययों को रट कर याद, ये देखिए अपने आप में ये जो पहले ही जो है यहाँ पर पुनः रट करके याद करने की, यही इससे संबंधित नहीं है। बाकी सारी चीज़ें पर्यावरण को अवसर देना, अवलोकन मापन ये भी होगा, सामाजिक परिवेश के प्रति संवेदनशीलता, सारी चीज़ें इसमें जो है सही हैं, केवल यही उत्तर गलत है, अर्थात जो है इसका प्रत्यय वाला क्वेश्चन यही इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन से प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन में आकलन के लिए ऊपर उपकरण और तकनीकें हैं। परियोजना कार्य, क्षेत्र भ्रमण, जर्नल यानी कि लिखना, विचार मानचित्रण है तो सभी, लेकिन प्राथमिक स्तर पर जब यहाँ पर पूछा गया है तो परियोजना कार्य और भ्रमण सबसे आसान सरल है जो सीखने के लिहाज से है। तो इसमें ए और बी दोनों होगा, क्योंकि प्रत्येक विकल्प में जो है दो या एक इस तरीके से शामिल है, तो ए और बी इसका सही उत्तर होगा।
अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण से उन प्रक्रिया पर आधारित कौशलों को बढ़ावा दिया जाना चाहिए जो पूछताछ आधारित प्रत्यक्ष अनुभवों के केंद्र बिंदु हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक कौशल नहीं है? तो नेगेटिव चीज़ें निर्धारण, क्योंकि ये पहले से ही स्थिरता प्रदान करते हैं, जबकि अवलोकन एक पॉजिटिव चीज़ है। निष्कर्ष निकालना और पूर्वावलोकन करना, ये सभी चीज़ें हैं। तो निर्धारण इसका जो है सही उत्तर होगा, क्योंकि यही जो है नेगेटिव चीज़ें हैं, स्थिर चीज़ें हैं, तो नहीं के रूप में पूछा गया है। अगला सवाल है कि राधा विभिन्न प्रकार की यात्रा टिकटों का प्रयोग करती है। ऐसे टिकटों के उपयोग से निम्नलिखित में से किस संकल्पना पर प्रभावपूर्ण ढंग से चर्चा की जा सकती है? राधा विभिन्न प्रकार के यात्रा टिकटों का प्रयोग करती है। ऐसे टिकटों के उपयोग से निम्नलिखित में से किस संकल्पना पर प्रभावपूर्ण ढंग से चर्चा की जा सकती है? अलग अलग साधनों से यात्रा करने पर यात्रा की लागत भी भिन्न होती है, सही है। यात्रा की लागत उस वाहन पर प्रयुक्त ईंधन पर निर्भर करती है। अच्छा, अगला है कि सार्वजनिक परिवहन से एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने में हमें टिकट लेना चाहिए, ये भी सही है। आरक्षण की प्रक्रिया समझ, ये गलत है पूरी तरीके से, तो हम लोग इसके उत्तर की तरफ जो है यहाँ पर बढ़ते हैं कि किस तरीके से इसका उत्तर निर्धारित हो सकता है। चूँकि प्रत्येक विकल्प में दो ही वाक्य दिया है और हम दो को पहले सिलेक्ट कर चुके हैं, ए और सी को, अर्थात तीसरा इसमें जो है सबसे सही होगा। यद्यपि दूसरा भी वाक्य सही हो सकता है, लेकिन चूंकि विकल्प इस तरीके से है जिसमें तीन वाक्य नहीं है, इसलिए हम सबसे उपयुक्त वाक्य को विकल्प के रूप में चयन करेंगे। तो अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि प्राथमिक कक्षाओं के विद्यार्थियों को मानचित्र शिक्षण के लिए निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति सर्वाधिक उपयुक्त प्रतीत होती है? प्राथमिक कक्षाओं के विद्यार्थियों को प्राथमिक कक्षाओं के विद्यार्थियों को मानचित्र शिक्षण के लिए निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति सर्वाधिक उपयुक्त प्रतीत होती है? अध्यापक द्वारा श्यामपट्ट पर मानचित्र मानचित्र बनाना तथा विद्या शिक्षार्थियों को विभिन्न स्थानों की स्थिति बताने को कहना, शिक्षार्थियों को निर्देश देना कि वे घर से भारत का मानचित्र लेकर आएँ, शिक्षार्थियों को एटलस दिखाना, विभिन्न स्थानों की स्थिति बताने को कहना, शिक्षार्थियों की सहायता करना, वह अपने ही संकेतों का प्रयोग करते हुए निकटतम प्रवेश का मानचित्र बनाए। ये डेफिनेटली व्यापक अवधारणाओं को लिया हुआ है, ये इसका सही उत्तर होगा, सबसे उपयुक्त है, क्योंकि वो स्वयं करेंगे और स्वयं करके वो सीखेंगे, प्रवेश के मानचित्र बनाएंगे, दिशा और स्थिति का ज्ञान उन्हें होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि कक्षा पाँच की अध्यापिका माहिका चाहती है कि उसके विद्यार्थी आसपास के पौधों का अवलोकन करें। सार्थक अधिगम के लिए उसे बच्चों को क्या करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए? उनकी ऊंचाई, पत्तियों, गंध, उगने वाले स्थान का अंतर, चूंकि ये व्यापक संदर्भ है, इसे ही उत्तर के रूप में सेलेक्ट करना है। बाकी सारी चीज़ें भी महत्वपूर्ण हैं, लेकिन वह एक सीमित दायरे को अपने में कवर करती हैं। ध्यान रहे कि इस तरीके की महत्वपूर्ण और उच्च स्तरीय परीक्षाओं में आप लोगों को हमेशा से ये ध्यान में रखना होगा कि जो विकल्प सामान्यतः ऐसा देखा गया है, यद्यपि ये कोई नियम नहीं है, कि जो विकल्प बहुआयामी हो, जो ज़्यादा संदर्भों को अपने में लिया हो, अक्सर वही उत्तर सही होता है।
हम लोग अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे। प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा पहलू सबसे महत्वपूर्ण होना चाहिए? क्रियाकलाप संचालित कौशलों का विकास करना, आकलन में सफलता प्राप्त करना, विज्ञान की आधारभूत संकल्पनाओं को समझना और सीखने वाले को प्राकृतिक और सामाजिक सांस्कृतिक पर्यावरण से जोड़ना। डेफिनेटली यही इसका उत्तर व्यापक है, क्योंकि पर्यावरण का यही उद्देश्य भी होता है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि प्राथमिक स्तर पर मानचित्रांकन सिखाने से विद्यार्थियों में निम्नलिखित में से किसका किस कौशल को बढ़ावा मिलता है? तो जाहिर सी बात, मानचित्र बनाएगा तो इसमें दिशा और स्थिति दो चीज़ों की सापेक्ष स्थिति के बारे में जानकारी होगी। इससे संबंधित एक पूर्व में सवाल हम लोगों ने लेक्चर में लिया था और अभी जस्ट ही इसके पहले हमने उसका व्याख्या किया, तो डेफिनेटली इसका यही उत्तर सही होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि प्राथमिक कक्षाओं में पर्यावरण अध्ययन के लिए निम्नलिखित सभी सामान्य उपागमों का अनुपालन किया जाना है, केवल इसे छोड़कर। अच्छा, मूर्त से अमूर्त ये भी होना चाहिए क्योंकि पूर्व लेक्चर में हमने लिया, सरल से कठिन ये भी होगा, स्थानीय से वैश्विक, अमूर्त से अमूर्त ये नहीं होगा, यानी कि डी, दो में केवल डी है, यही इसका सही उत्तर होगा क्योंकि यहाँ पे इसे छोड़कर पूछा है और अमूर्त से मूर्त नहीं बल्कि मूर्त से अमूर्त की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला सवाल हम देखते हैं, यदि हम पक्षियों का अवलोकन करते हैं तो हम यह पाते हैं कि अधिकांश पक्षी अपनी गर्दन अत्यधिक हिलाते हैं। इसका कारण है कि क्योंकि ज़्यादातर विज्ञान में भी ये चीज़ें हैं कि पक्षियों के नेत्र स्थिर होते हैं और घूम नहीं सकते, इसलिए उनको गर्दन बार बार घुमाना पड़ता है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से देश में राज्य में अधिकतर लोग नारियल से पकी हुई समुद्री नारियल से जो है पकी हुई समुद्री मछली खाते हैं। डेफिनेटली इसका तथ्यात्मक उत्तर गोवा है, क्योंकि गोवा केरल और तमिलनाडु के आसपास है। केरल और तमिलनाडु में नारियल की खेती होती है, नारियल का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है और समुद्र के किनारे होने के कारण से जो गोवा में लोग समुद्र मछली को नारियल में पकाकर खाते हैं। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा जानवर है जिसके दांत अग्रदांत हमेशा बढ़ते रहते हैं और दांतों को बहुत लंबा होने से बचाने के लिए वस्तुओं को कुतरता रहता है। गिलहरी इसका सही उत्तर है। दांत उसका बढ़ता रहता है बार बार, तो ऐसी स्थिति में वो अपने दांत के साइज को संतुलित करने के लिए बार बार चीज़ों को कुतरता रहता है, काटता रहता है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि कोई किसान उर्वरकों और कीटनाशकों का उपयोग अधिक करके अपने खेत में बार बार धान की फसल उगा रहा है, ऐसा करके उसके खेतों की मृदा जाहिर सी बात है कि वो उपजाऊ नहीं रहेगी, अनफर्टाइल हो जाएगी, तो जाहिर सी बात है इसे बंजर युक्त ही विकल्प तीसरा इसमें सही होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि रेगिस्तानी ओक के बारे में निम्नलिखित कथनों का अध्ययन कीजिए। रेगिस्तानी ओक एक वृक्ष है जिसकी ऊंचाई हमारी कक्षा के कमरे के बराबर लगभग चार मीटर तक ऊंची होती है। डेफिनेटली ऐसा ही होता है। और इस वृक्ष की जड़ें वृक्ष की ऊंचाई की लगभग तीन गुनी ज़मीन तक जाती हैं और ऐसा इसलिए करती हैं क्योंकि उन्हें पानी तक पहुंचना होता है। इस वृक्ष के तने में पानी एकत्रित होता है। ये सारी चीज़ें सही हैं और ये चौथा विकल्प गलत है क्योंकि यह ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। तो ए बी सी यानी कि विकल्प संख्या एक इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि नई दिल्ली में रहने वाला कोई भी व्यक्ति पहले भोपाल और फिर रांची का भ्रमण करना चाहता है, उसकी यात्रा की दिशा क्या होगी। अब हमें दिल्ली से देखना है कि भोपाल, दिल्ली से भोपाल यानी कि पहले दक्षिण की दिशा में वो जाएगा और पुनः जो रांची झारखंड यानी कि वो पूर्व की दिशा में वो जाएगा। तो डेफिनेटली वो विकल्प संख्या सॉरी विकल्प संख्या तीन, दक्षिण फिर पूर्व, ये विकल्प संख्या तीन इसका सही उत्तर होगा। पहले दक्षिण की दिशा में जाएगा और फिर वो पूर्व की दिशा में जाएगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि नीचे दिए गए सभी जानवरों में से निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता पाई जाती है। छिपकली, गौरैया, कछुआ, सांप। ये अंडे देते हैं, जहरीले होते हैं। और जाहिर सी बात है गौरैया तो जहरीला नहीं होता, भूमिगत जल दोनों में नहीं रह पाते हैं क्योंकि गौरैया या छिपकली नहीं रहते हैं। सलकोते हैं, तो इसका सही उत्तर जो है विकल्प संख्या एक इसमें होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण में कहानियों और कविताओं का प्रभावी ढंग से उपयोग किया जा सकता है। कक्षा की विविधता की पूर्ति, सीखने के लिए संदर्भगत वातावरण प्रदान करना, पाठों को आनंददायक बनाना, भाषा कौशलों को बढ़ावा देना। इस प्रश्न का एक बार फिर से हम लोग देखते हैं कि प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण में कहानियों और कविताओं का प्रभावी ढंग से उपयोग किया जाता है, डेफिनेटली सीखने के लिए संदर्भगत वातावरण के लिए, तो विकल्प संख्या दो इसका जो सही उत्तर होगा। रेफरेंस यानी कि संदर्भगत वातावरण को बनाने के लिए ये चीज़ें हैं और ये जहाँ पर भी होगा तो वहाँ पे इस तरीके के वाक्य उत्तर में जो पॉजिटिव होंगे, उत्तर के रूप में होंगे। अगला सवाल है कि प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के आकलन में निम्नलिखित में से कौन सा संकेतक उपयुक्त नहीं होगा। स्मरण करना, पुनः देखिए रटने याद करने वाली बात आई, ये निगेटिव यहाँ पर है, ये भी निगेटिव है, तो यही इसका उत्तर होगा। इस पौधे में पत्तियां हैं जिन्हें सब्जी की तरह प्रयोग में लाया जाता है, इनके बीजों से तेल प्राप्त किया जाता है। तो जाहिर सी बात है ये तो देखने पे ही जो है पता चलता है कि इसमें सरसों होगा, क्योंकि सरसों की पत्तियों को जो है साग के रूप में लाया जाता है और सरसों का तेल भी यूज में आता है, तो डेफिनेटली यही इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि निम्नलिखित समूहों में से उस समूह को चुनिए जिसमें खाना पकाने के तरीके दिए गए हैं। उबाल कर गूंथ कर ये नहीं होगा, सेंक कर उबाल कर बेल कर ये नहीं होगा, तल कर भिगो कर भून कर ये नहीं होगा, सेंक कर तल कर भून कर ये इसका सही उत्तर होगा, यानी कि चौथे विकल्प में होगा। चौथा विकल्प सेंक कर तल कर भून कर, तीनों ही तरीका होता है किसी भोजन को पकाने का। अगले सवाल की तरफ हम लोग अगले सवाल की तरफ हम लोग जो है बढ़ेंगे कि माउंट एवरेस्ट के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही चुनिए। यह जम्मू कश्मीर का भाग है, ये गलत है, जम्मू कश्मीर का ये भाग जो है नहीं है, तो ये इसका जो है गलत वाक्य होगा। नेपाल का भाग है, ये सही है, इसकी चोटी 8900 मीटर है। यह भारत का भाग है, ये नहीं है, या तिब्बत का भाग नहीं, डेफिनेटली ये नेपाल का भाग है। नेपाल में इसे सागर माथा के नाम से जाना जाता है, लेकिन इसकी ऊंचाई थोड़ी सी यहाँ पे कंफ्यूजन दिया है, लेकिन 8848 मीटर से वो धीरे धीरे और भी एक एक सेंटीमीटर कुछ बहुत ही कम ऊंचाई में बढ़ रही है, लेकिन इसके नज़दीक जो विकल्प है वो 8900 है, तो हम यहाँ पर ये विकल्प के रूप में दूसरे को लगाएंगे। कई बार ऐसे होता है कि हमें उपयुक्त विकल्प नहीं मिलता है, लेकिन उपयुक्त विकल्प के नज़दीक जो विकल्प बनता है वही आपका उत्तर होता है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि बिहार राज्य के लोगों के लिए मधुमक्खी पालन शुरू करने की जो अवधि ठंडी में होता है, यानी कि अक्टूबर से दिसंबर, यही जो है विकल्प इसका सही होगा। खेजड़ी के वृक्ष के बारे में जो है हम लोग अगले सवाल पर बढ़ते हैं कि यह वृक्ष मुख्यतः रेगिस्तानी क्षेत्रों में सही है, इसे जल की आवश्यकता नहीं होती है, नहीं होती इसीलिए रेगिस्तानी क्षेत्रों में इसे पैदा किया जाता है। छायादार वृक्ष होती है, बच्चे खेलना पसंद करते हैं। तो तीनों वाक्य सही है, एक दो तीन, वाक्य संख्या एक इसमें जो सही होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि हाथियों के विषय में नीचे दिया गया कौन सा कथन सही है। पर्यावरण के बारे में प्रश्न पूछा जा रहा है और हाथियों को भी शामिल किया जा रहा है, यानी कि जंतु विज्ञान को भी इसमें लाया जा रहा है। तो हाथी अत्यधिक भार होने के कारण बहुत आराम करना पसंद करते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है। तीन महीने के हाथी के बच्चे का भार सामान्यतया तीन महीने के हाथी के बच्चे का भार सामान्यतः लगभग दो क्विंटल होता है, ये वाक्य सही हो सकता है। वयस्क हाथी एक दिन में दो कुंटल से भी अधिक पत्ते खाते हैं, नहीं ऐसा नहीं है कि भारी शरीर, इसका मतलब ये नहीं कि पूरा जंगल खा जाएंगे। हाथी दिन में दस तीन घंटे सोता है, तो विकल्प के रूप में वाक्य दो इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि ब्रेल लिपि में मोटे कागज़ पर उभरे हुए बिंदु बने होते हैं, चार है, इसे तो छः बिंदुओं पर बनता है। और इसके संदर्भ में यह है कि ब्रेल लिपि बेसिकली दिव्यांग लोगों के लिए है, और दिव्यांगों में वे लोग जिनको आंख से दिखाई नहीं पड़ता है, क्योंकि दिव्यांगों में पांच प्रकार की श्रेणियां होती हैं और उन दिव्यांगों को जिनको दिखाई नहीं पड़ता उनके लिए ब्रेल लिपि होती है। कागज़ के मोटे पेपर होते हैं, उसमें छः बिंदुओं से जो है उसको छेद करके जो है उसमें लिपि उकेरा जाता है और इसकी खोज जो है लुई ब्रेल के द्वारा किया गया था। तो वाक्य संख्या दो इसका सही विकल्प होगा। हमारे देश के नी, हमारे देश के नीचे दिए गए भागों खाने की चीज़ों टैपियोका और नारियल, ये तो दक्षिण भारत यानी कि केरल, तमिलनाडु, केरल इसका है विकल्प, तो केरल सही इसका उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि कोई डॉक्टर एक मरीज को खाने के लिए कुछ दवाइयाँ लिखता है और साथ ही वो गुड़ आंवला हरी पत्ती, गुड़ आंवला हरी पत्ती यानी कि इससे जो है आयरन मिल रहा है और आयरन की कमी से एनीमिया होता है, अर्थात यही सवाल इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि भारत के मानचित्र में दिल्ली की स्थिति के सापेक्ष हिमाचल प्रदेश की राजधानी और मध्य प्रदेश की राजधानी, तो यानी कि अगर दिल्ली यहाँ पर मान लिया जाए एक विकल्प के रूप में तो हिमाचल प्रदेश इसके उत्तर में है और मध्य प्रदेश की राजधानी इसके दक्षिण में है। तो इस तरीके से उत्तर और दक्षिण की स्थिति बनेगी। उत्तर और दक्षिण इस विकल्प में तीन में है, तो तीसरा इसका जो है सही उत्तर होगा। अगले सवाल में ईवीएस का संक्षेपण, आपका जो विषय है उसको शॉर्ट में ईवीएस भी कहा जाता है, लोग अक्सर ईवीएस कहते हैं और ये पूछा भी जा चुका प्रश्न में, इन्वायरमेंटल स्टडीज इसका फुल फॉर्म होता है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण का उद्देश्य नहीं है?
अधिगम को विद्यालय के बाहर जोड़ना ये तो है ही, होना ही चाहिए। कक्षा के कड़े अनुशासन, ये, ये वाक्य गलत है और यही उसका उत्तर हो, क्योंकि विद्यार्थियों को कड़े अनुशासन यानी कि कोई भी नेगेटिव चीज़ें नहीं होना चाहिए। खेल खेल में शिक्षा पर वो जोर दिया जाता है और जो कि यहाँ पर भी अपनाना चाहिए, क्योंकि कड़े अनुशासन से बच्चे के अंदर जो गुण प्रस्फुटित हो रहे हैं वह उसका सर्वांगीण विकास नहीं कर पाएगा। अर्थात यहाँ पर विकल्प संख्या दो इसका सही उत्तर होगा। हम लोग अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि आंचल अपनी कक्षा पाँच में पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में अक्सर गहन जांच पड़ताल, गहन जांच पड़ताल की बात यहाँ पर की गई है और कल्पनाशील प्रश्न पूछती है, तो उसके द्वारा इस प्रकार के प्रश्न करने का उद्देश्य सुधार करना है कि इसमें डेफिनेटली इसमें अवलोकन की बात नहीं है, क्योंकि जांच पड़ताल और कल्पना की बात है, तो चिंतन वाले ही प्रश्न ऐसे जो है सवालों के उत्तर होंगे। तो इस तरीके से पर्यावरण के दूसरे भाग में हम लोगों ने पचहत्तर महत्वपूर्ण सवालों को लिया जो विभिन्न प्रकार से महत्वपूर्ण है, विभिन्न परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और यह जो है पर्यावरण के लिए जो महत्वपूर्ण है एक अवधारणा और एक आपके जो कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हैं। इसके संदर्भ में दो तीन बातें जो हैं सबसे महत्वपूर्ण वो मैं बता दूं कि आपको भारत के सभी जो है प्रदेशों के बारे में एक भौगोलिक रूप में एक इमेज होना चाहिए, क्योंकि विभिन्न प्रकार के प्रदेशों और विभिन्न प्रकार की राजधानियों से दूसरे राजधानी के सापेक्षिक स्थिति को इसमें पूछा जा रहा है, तो उससे संबंधित जो है जानकारी आपको होना चाहिए। दूसरी बात यह है कि पर्यावरण के अध्ययन करने के साथ साथ आपको भूगोल के बारे में भी और विज्ञान के बारे में भी थोड़ी मोड़ी जानकारी होनी चाहिए। विशेष करके एक जीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको जानकारी जरूर होना चाहिए। तो कुल मिलाकर के ये पर्यावरण पर बनाया गया दूसरा लेक्चर है। इसका पहला लेक्चर पूर्व में जो है जारी किया गया है और मैं समझता हूँ कि इन दोनों ही लेक्चर को अगर आप बेहतर ढंग से पढ़ते हैं तो निश्चित तौर पर पर्यावरण के संदर्भ में एक जो अध्यापन के लिए अपेक्षित है बोर्ड को, एग्जाम को, वो आप लोगों में बेहतर होगा और इससे आपके एग्जाम की बेहतर ढंग से तैयारी भी हो पाएगी। तो इन दोनों लेक्चर को आप लोग तैयार कीजिए और इसके साथ साथ अपने अन्य जो सेक्शन की भी बेहतर ढंग से तैयारी कीजिए। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको एग्जाम में बहुत ही अच्छे मार्क्स मिलेंगे। आप एक समझ पैदा कीजिए और उन समझ के आधार पर एग्जाम को हल कीजिए। यहाँ पर एक चीज़ ये ध्यान में रखना है कि पर्यावरण हो या अन्य सभी विषय हों जो कि अध्यापक पात्रता परीक्षा में पूछे जाते हैं, वो काफ़ी कुछ समझ आधारित होते हैं। प्रश्न को ध्यान से जरूर पढ़िए, क्योंकि प्रश्न में है या नहीं, इस तरीके की गलती करके लोग प्रश्न में नहीं को है पढ़ते हैं और चूंकि जब नहीं वाला पूछा गया है तो वाक्य में नहीं से संबंधित एक ही वाक्य दिया गया होगा और ऐसी स्थिति में जब उसको है पढ़ लेते हैं तो पहला ही वाक्य उसमें है से संबंधित रहेगा, यानी कि सकारात्मक रहेगा, वही विकल्प के रूप में उत्तर लगा देते हैं। तो ऐसी स्थिति में हमें इन सारी बातों को समझना होगा और इन सारी बातों से बचने का प्रयास करना होगा। आप अपने प्रश्न के सेक्शंस के ऑर्डर को भी ध्यान में रखेंगे। इसके संदर्भ में एक वीडियो अध्यापक पात्रता परीक्षा पर पूर्व में भी जारी किया जा चुका है, उसे आप चैनल पर जा कर के वहाँ के सेक्शंस पे जो है टीटी या CTET के जो है सेक्शंस में जा कर के आप वीडियो को देख सकते हैं और उसमें आपको क्या तरीका अपनाना चाहिए और क्या रणनीतियाँ आपकी होनी चाहिए, इन सभी बिंदुओं पर व्यापकता के साथ चर्चा किया गया है। तो आप लोगों से मैं इस उम्मीद के साथ जो है इस वीडियो को अपलोड कर रहा हूँ ताकि आप लोगों को इससे लाभ मिले और पुनः एक नए वीडियो और लेक्चर के साथ आप लोगों से मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।